Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. So I am Neha Sethi. Welcome to share market with Neha Sethi. बात करेंगे मार्केट कल कैसा प्रिडिक्ट हो सकता है। dowjones अभी चल रहा है 50 पॉइंट्स ऊपर, S and P 500 18 points ऊपर है, नैस्डैक भी 105 पॉइंट ऊपर है। तो फ्रेंड्स यूएस मार्केट में बहुत अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। लास्ट टू डेज से बहुत अच्छा रिकवर किया यूएस मार्केट ने। dowjones भी ऊपर दिख रहा है, एस एंड पी 500 भी ऊपर दिख रहा है एंड नैस्डैक में भी एक बहुत अच्छी हमें रिकवरी देखने को मिल रही है। बात अगर हम करें यूरोपियन मार्केट्स की तो एफ टी एस सी भी ऊपर है, सी एस ई भी ऊपर है, डैक्स भी ऊपर है। और एशियन मार्केट की बात करें तो एशियन मार्केट भी ऊपर ही है फ्रेंड्स ओवरऑल। तो ओवरऑल ग्लोबल मार्केट बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है और अब फ्रेंड्स इनको यूएस मार्केट का भी सपोर्ट मिल रहा है, जो कि पहले लास्ट थ्री डेज में हमें बहुत ज़्यादा करेक्शन में चली गई थी। यूएस मार्केट अराउंड 300-400 पॉइंट्स नीचे चली गई थी, लेकिन लास्ट टू डेज से अच्छी रिकवरी देखने को मिल रही है। तो इससे हमें ये पता लगता है कि नेक्स्ट कल हमें मार्केट पॉजिटिव देखने को फिर मिल सकती है। अच्छा परफॉर्मेंस दिया, मैंने आपको वीडियो एक दिन पहले ही वीडियो में बताया था। सो कल भी हम एक बहुत अच्छी तेज़ी ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो आप अगर ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो कॉल पे ज़्यादा फोकस कीजिएगा, उनको बाय कीजिए और उस पर एक अच्छा रिटर्न बनाइए। एंड अगर आप इक्विटी में भी ट्रेडिंग करते हैं तो भी आपको बैंकिंग सेक्टर अच्छा परफॉर्म करता कल दिखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं इंडियन share market की। एंड फ्रेंड्स वो डेटा भी जानेंगे F I S, F I I and D I I का। सो अभी nifty 50 90 पॉइंट्स ऊपर बंद हुआ, सेंसेक्स 319 पॉइंट्स ऊपर बंद हुआ, banknifty भी 314 पॉइंट्स ऊपर बंद हुआ और nifty IT भी बहुत अच्छा क्लोजिंग दी है 556 पॉइंट्स ऊपर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आज इंडियन share market में बहुत अच्छा जंप है देखने को मिल रहा है और कल भी हम ऐसा ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं। फर्स्ट फरवरी को हमारा बजट आने वाला है। आज आईसीआईसीआई बैंक देखिए 1.35 पॉइंट्स ऊपर था, कोटक महिंद्रा बैंक तो बहुत ही अच्छा 20 पॉइंट्स ऊपर, एचडीएफसी बैंक भी 12 पॉइंट्स ऊपर। तो अब मेन चीज आज देखिए फ्रेंड्स एफआईआई ने सेलिंग भी कम की है। 23 january को ओनली 219 करोड़ की सेलिंग करी है एफआईआई ने, उसके सामने डीआईआई ने बाइंग की है 434 करोड़ की, तो बाइंग ही ज्यादा है। और फ्रेंड्स कल ये डेटा 2002 करोड़ का था 28 january को, बट आज ये अच्छी चीज देखने को मिल रही है कि एफआईआई अब सेलिंग को कम कर रहे हैं और डीआईआई की बाइंग रुक नहीं रही। डीआईआई बहुत अच्छा कर रहा है, मार्केट में बाय कर रहा है। तो ये स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स है। आने वाले दिनों में 300-400 पॉइंट्स हमें ऊपर जाता मार्केट दिखने वाला है। और फर्स्ट फरवरी को जैसे बजट आएगा तो बजट आने के बाद तो आपको वैसे ही पता है। और इंफ्रा सेक्टर पे आप थोड़ा फोकस ज़्यादा रखिए। बजट आने के बाद इंफ्रा सेक्टर में एक बहुत अच्छी जंप देखने को हमें मिलने वाली है। तो कल मार्केट अच्छा परफॉर्म कर सकती है because global market, dowjones सब कुछ ऊपर की तरफ ही अभी मूव कर रहा है।
सो फ्रेंड्स, nifty कल अच्छा परफॉर्म करेगा, banknifty भी अच्छा परफॉर्म करेगा, तो उसी अकॉर्डिंग आप ट्रेडिंग में अपनी कॉल को बाय कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। नेक्स्ट कोई भी अपडेट आएगा मार्केट से रिलेटेड तो मैं आपको डेफिनेटली वीडियो के थ्रू ज़रूर बता दूंगी। चैनल को अगर आपने किया है फर्स्ट टाइम विजिट तो प्लीज़ कर लीजिए सब्सक्राइब, एंड आपको कोई भी क्वेरी हो आप पूछ सकते हैं फ्रेंड्स। सो हमारी मार्केट, ग्लोबली मार्केट सब आपस में कनेक्टेड होता है, तो ग्लोबल मार्केट जैसे परफॉर्म करती है तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि उसका इम्पैक्ट हमारे इंडियन share market पे भी पड़े। सो ग्लोबल मार्केट अच्छा परफॉर्म कर रही है, मैंने आपको सारा का सारा डेटा दिखा दिया है और ये आज ऊपर ही क्लोज होगा friends. Thank you so much.